Hello friends, kitchen by Snehal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ banana milkshake की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और स्पेशली बच्चों को ये मिल्क शेक बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। अगर आपके बच्चे banana खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप एक बार इस तरह से मिल्क शेक बना के उन्हें दीजिए, आपके बच्चे इस मिल्क शेक के फ़ैन बन जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार क्विक, ईजी और हेल्दी banana milkshake की रेसिपी के लिए। banana milkshake बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सर का एक ब्लेंडिंग जार ले ले, उसमें हम डाल देंगे banana. तो यहाँ पे एक बड़े साइज़ के banana को इस तरह से मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। ये banana को मैं ये ब्लेंडिंग जार में डाल देती हूँ। यहीं पे हम डाल देंगे खजूर। तो यहाँ पे मैंने एक खजूर को बीज हटा के बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। यहीं पे डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। तो छः से सात काजू और छः से सात पिस्ता का यूज़ किया है मैंने यहाँ पे। आप आपके चॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहीं पे डाल देंगे चीनी। तो दो छोटे चम्मच यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल किया है मैंने। तो यहाँ पे ये चीनी डाल दी है मैंने। यहीं पे डाल देंगे हम शहद। तो तकरीबन दो छोटे चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे शहद का इस्तेमाल किया है। हमने यहाँ पे शहद भी इस्तेमाल किया है, इसलिए हमें चीनी का इस्तेमाल यहाँ पे हिसाब से करना होगा। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने उबाल के ठंडा किया हुआ दूध का इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे थोड़ा सा दूध डालूंगी। तो तकरीबन दो या तीन छोटे चम्मच के करीब यहाँ पे दूध का इस्तेमाल करें और बाकी का बचा हुआ दूध हम बाद में डालेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे ब्लेंडिंग जार का ढक्कन बंद करके इसे अच्छी तरह से ब्लेंड करके इसकी एक अच्छी स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे ब्लेंड कर लिया है और एक बार ढक्कन खोल के देखते हैं कि ये सारी चीज़ें ब्लेंड हो चुकी है या नहीं अच्छे से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ड्राई फ्रूट्स banana वगैरह जो है वो काफ़ी अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसमें दूध डाल देंगे। तो यहाँ पे ये बचा हुआ सारा दूध मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। थ्री हंड्रेड एम एल मैंने टोटल दूध का इस्तेमाल किया है यहाँ पे। तो ये दूध डाल दिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, इसमें आइसक्रीम डाल देंगे। तो यहाँ पे तीन स्कूप मैंने वैनिला आइसक्रीम का इस्तेमाल किया है। अगर आप आइसक्रीम का यूज़ यहाँ पे नहीं करना चाहते हैं या अगर आपके पास आइसक्रीम अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह पे एक छोटा चम्मच वैनिला एसेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप banana और चीनी की क्वांटिटी यहाँ पे थोड़ी बढ़ा दें। तो यहाँ पे मैंने आइसक्रीम को डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, ब्लेंडिंग जार का ढक्कन बंद करके इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे एक दो मिनट के लिए ब्लेंड कर लिया है और हमारा banana milkshake जो है वो एकदम रेडी है। बहुत ही टेम्पटिंग और यमी लग रहा है। तो मैं इसे ले चलती हूँ सर्व करने के लिए। तो यहाँ पे ये सर्विंग ग्लास में मैंने इसे सर्व कर दिया है। अगर आपको या आपके घर के किसी भी सदस्य को banana खाना पसंद नहीं है तो उन्हें आप इस तरह से मिल्क शेक बना के दीजिए, उन्हें ये मिल्क शेक डेफिनेटली पसंद आएगा। इसके ऊपर एक स्कूप मैं यहाँ पे वैनिला आइसक्रीम डाल देती हूँ ताकि इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाए। और इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ताशियोज डाल के इसे गार्निश कर दे ताकि ये दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे। लास्ट में इस बारीक कटे हुए banana के टुकड़ों को भी इसके ऊपर डाल दे और ये जो हमारा banana milkshake है सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। तो आप भी एक बार इस तरह से क्विक और हेल्दी banana milkshake की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।